अगर आपके बच्चे बाजार में मिलने वाले इस तरीके के मैंगो ड्रिंग्स को बहुत पसंद करते हैं, जिनमें कई तरह के प्रिजरवेटिव्स और अडल्टरिंट्स मिले होते हैं और आपको चिंता है उनकी सेहत की, तो क्यों न हम इसे घर में ही बना ले? तो आईए सीखते हैं शेफ शाकेरा के साथ एक्जेकली बाजार जैसी फ्रूटी या माजा, वो भी दस मिनिट में और वो भी घर की हाईजिनिक कंडिशन्स में, तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दो पके हुए मीठे आम, तो यहां मैंने दो अलफेंजो मैं तो दो पके हुए मीठे वाले आम और एक छोटी कच्ची केरी अब इन दोनों चीजों को हमें ग्राइंडर जार में डाल लेना है और इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है अब बहुत सारे वीडियो देखेंगे जहें पहले उबाला जाता है और फिर बहुत लंबे प्र यह दिखिए कितना बड़िया कलर आया है अब हमें कड़ाई ले लेंगे नॉन स्टिक कड़ाई ली है मैंने आप नॉन स्टिक पैन कुछ भी ले सकते हैं इसमें अब हम इस पेस्ट को डालेंगे और इसे मीडियम आंच पे इसे पकाएंगे तो पूरे मिक्चर को हमें ट्र अब इसे चलाते जाना है सभी तरफ से और इसे मध्यमांज पे पकाते रहना है अब हम इसमें डाल रहे हैं एक कप शक्कर तो आप ये कॉंटिटी चेंज कर सकते हैं आपके आम अगर ज्यादा मीठे हैं तो आप शक्कर कम लीजिए अगर आपकी कैरी काफी खटी है तो आप जादा शक्कर लीजिए तो आपके हैसाब से आप शक्कर ले लीजिए यह मैंने पूरा एक कप शक्कर ली है कैरी डालने का यह मकसद होता है कि उससे स्वीटनेस इकदम बैलेंस हो जाती है अब यहां मैं डाल रही हूँ आधा टीस्पून विनेगर सफेद विनेगर या सफेद सिर्का जैसे कहते हैं यह कंप्लिटली ऑप्शनल है अगर आपको जादा दिनों तक इसे स्टोर नहीं करना है तो आप यह अवाइट कर सकते हैं इसके बिना भी आप इसे 10 दिनों तक स साइड में चिपकने नहीं देना है इसे लगातार चलाते रहिए अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल लूँगी तो लगबग एक ग्लास पानी मैंने डाल लिया है अब हम इसे तब तक पकाना है जब तक कि एक तम शाइनी ना हो जाए थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट इसकी कंजिस्टिन्सी हो जाएगी तो काफी चमक जब आ जाए इसके उपर तब हमें इसे पकने रोक देना ही देख सकते हैं आप काफी शाइनी हो चुका है और इसकी एक और पहचान यह है कि साइड में जो है वाल से इस्टिक हो जाता है और आप जितना भी कोशिश करें अच्छे से नहीं निकलता है देखिए अभी इससे थोड़ी देर और पकाना है तो लगभग आठ से नौ मिनिट इससे पकते हुए हो गए हैं आप देख सकते हैं कि इसकी साइड में आप कोशिश करेंगे तब यह नहीं निकल रहा है तो यह अब अच्छे से पक चुका है यह देखिए और कितनी शाइन आ चुकी है इसमें तो अब इस पॉइंट पे हम चूले को बंद कर देंगे और इसको स्ट्रेन कर लेंगे तो ऐसे एक छलनी से हमें इसे स्ट्रेन करना है ताकि इसके रेशे वाला पार उपर रह जाए ताकि बच्चों को पीने में बहुत आसानी है उनको बहुत अच्छा ल आप देख सकते हैं कि अब सिर्फ फाइब्रस पार्ट रह गया है सिर्फ रेशे रह गये हैं दिखिए तो यह रेशे हमने अलग से निकाल लिए च्छान के यह दिखिए तो हमारा कंसेंट्रेट रेडी है मेंगो का अब हम इसमें पानी डाल लिए तो दोस्तों मैंने एक लिटर पानी पहले से इलग निकाल के रख लिया था तो थोड़ा-थोड़ा करके मैंने एट कर लिया है शुरू में भी मैंने एक गलास पानी add किया था उबलते वक्त और अभी भी मैं धीरे-धीरे करके पूरा पानी एट कर लूँगे, तो यहां मैंने एक लीटर पानी लिया है, आप आपकी कंजिस्टेंसी, जैसे आपको चाहिए वैसे उतना पानी ले सकते हैं, अगर आपको बहुत पतला फ्रूटी जैसा चाहिए तो आप ज्यादा पानी एट हो जाता है, और इसे ठंडा ठंडा सर्फ कीजिए, बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है बच्चों को और हमें पता है, हमने अपने घर में बनाया, एकदम हेल्दी और हाईजिनिक कंडिशन्स में बनाया है, तो आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, कम से कम एक महीने क से सेव करके रख सकते हैं, और इस टेस्ट में भी बिल्कुल फ्रूटी या माजा जैसा ही लगता है, अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आई है, तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएए, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेर कीजिए, और मेरा चानल शेफ शाकिरा सब्सक्राइब करना ना भूलिए, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि आपको मेरी हर नई-ई-ई रेसिपी तुरंत मिलती रहे, हमें इंस्टाग्राम और फेस्बुक पे भी फॉलो करना मत भूलिए,